ये question देख लीजिए, ये थोड़ा सा आपके लिए adjust करने के लिए थोड़ा सा difficult हो सकता है खैर, कोई difficult नहीं है अब यहाँ पर क्या करो e की पार minus x से नीचे पर multiply कर दो अब आप सोचोगे यह है मुझे कैसे पता चलेगा तो इसी को हम experience कहते हैं कि question लगाए रहोगे, तभी पता चलेगा आपको minus x, multiply, divide कर दिया नीचे उमिरेटर, denominator में उसके बाद system क्या बनता है ये ज़्यादा important है 2x plus 1 dx क्या हो जाएगा आपका अंदर ये multiply होगा तो it could be return as a e की पार minus 2x और sorry, plus 2x और ये into e की पार minus x upon e की पार 2x e की पार minus x और plus e की पार आपका क्या हो जाएगा minus x हो जाएगा अब देखिए, यहाँ base same है power क्या हो जाएगी, add हो जाएगी तो minus 2x और minus x x बचेगा, तो यहाँ सिफ x बचेगा similarly, यहाँ पे भी आपका हो जाएगा minus 2x, और ये plus 2x और minus x, x बचेगा यह चला गया अब जो system बचा है, उसको ध्यान से देखिए कि जो denominator है इसका d by ds अगर निकालेंगे, e की पार x का e की पार x होगा, और e की पार minus x का minus e की पार minus x होगा मतलब नीचे अगर fx है तो उपर f dash x है, और ये किस form से match कर गया, f dash x अपान fx, मतलब इसका integral क्या हो जाएगा आपका यही से method आप substitution लगाना चाहते हैं, तो नीचे वाले को t पूट कर दीजिए, ठीक है डारेक्ट भी लिख सकते हैं, log of mod e की पार x प्लस e की पार minus x, ये डारेक्ट लिख सकते हैं लेकिन यहां से आप exam में दिखाना है, तो लिख लीजिए substitution से कर लीजिए लेट लिख देंगे, तो क्या हो जाएगा e की पार x प्लस e की पार minus x into minus 1, ठीक है dx equals to क्या हो जाएगा आपका dt हो जाएगा, ये minus 1 यहां मुड़ाई होगे, क्या हो जाएगा, माइनस आ जाएगा आपका अब देखिए numerator आपका ये ही पड़ा हुआ है, है ना e की पार x और minus e की पार minus x dx को dt लिख दिए, तो integral जो आपका convert हो जाएगा dt अपाउन t हो जाएगा, simple सा integral आगे आपका, तो ये इसका क्या होता है, 1 by t कि इसका अंटी derivative क्या होता है, log of mod t होता है यहां mod t की जोड़ात है नहीं, क्योंकि अल्यडी वो positive है, ठीक है तो आप लिख दोगे, यहां पे log of e की पार x plus e की पार minus x mod नहीं लगाएंगे, क्योंकि e की पार x plus e की पार minus always positive होता है plus c